हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 2.3 से क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। Find, हमें Find करना। हमारा पहला क्या, two upon five divided by one upon two. भाई हमारा फ्रैक्शन जब भी डिवाइड में होता तो हम क्या करते हैं, पहला पार्ट फ्रैक्शन क्या है टू अपॉन फाइव, इसको तो सेम लिख देंगे। अब ये डिवाइड का साइन है, इसको हम किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, मल्टीप्लाई में। और नीचे पीछे वाला जो फ्रैक्शन है क्या वन अपॉन टू, इसको हम रेसिप्रोकल करते हैं। रेसिप्रोकल का मतलब है डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर बना देते हैं, न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर, मीन्स ये रेसिप्रोकल हो जाएगा टू अपॉन वन। ओके, अब हमारा, अब हम इसको मल्टीप्लाई कर दे, टू टू जा कितना हो जाएगा भाई, फोर हो जाएगा, और फाइव वन जा फाइव, तो ये हमारा आंसर आ गया। ओके, ऐसे देखो फोर अपॉन कितना है, नाइन है। हम डिवाइड के साइन को किसमें बदलेंगे, मल्टीप्लाई में। ये रेसिप्रोकल हो जाती है या पलट जाती है संख्या ऊपर के नीचे, नीचे के ऊपर, थ्री अपॉन टू। ये क्यों होता है, क्योंकि हम इसको फोर अपॉन नाइन तो डिवाइड किससे करना था हमने, टू अपॉन थ्री से, तो ये यहाँ मल्टीप्लाई होता है, ये यहाँ मल्टीप्लाई होता है। ओके, अब फोर थ्री जा कितना हो जाएगा भाई, ट्वेल्व हो जाएगा, नाइन टू जा कितना हो जाएगा, एटीन। आप इसको काट सकते हैं, देखो सिक्स के टेबल में आया, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, तो हमारे रिड्यूसिंग फॉर्म क्या आ गया, टू अपॉन थ्री। ओके, अब देखो हमारा नेक्स्ट क्या है, थ्री अपॉन सेवन में, थ्री अपॉन सेवन, भाई डिवाइड का साइन हमें किस पे कन्वर्ट करना, मल्टीप्लाई में, रेसिप्रोकल हो जाएगा सेवन अपॉन एट हो जाएगा भाई, सेवन से तो सेवन कट जाएगा, क्यों कटेगा, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है। अब यहाँ पर वन होगा, ये भी वन है, थ्री वन जा कितना हो जाएगा भाई, थ्री हो जाएगा, एट वन जा एट, ये हमारा आंसर हो गया। अब ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन में, इसको हम कहते हैं होल नंबर, ये हमारा न्यूमरेटर है, ये डिनोमिनेटर है। अब पहले डिनोमिनेटर और होल नंबर आपस में मल्टीप्लाई होते, तो डिनोमिनेटर कितना है, थ्री है, होल नंबर कितना है, टू, और ऐड होता है इसमें क्या, न्यूमरेटर वन, टू थ्री जा सिक्स वन सेवन, तो ये बन जाएगा हमारा seven upon three. Okay, divide का साइन मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा भाई। अब इसको मल्टीप्लाई कर लो, सेवन फाइव जा कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव। ओके, और थ्री थ्री जा नाइन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे हमारा नेक्स्ट है, देखो ये भी हमारा मिक्स फ्रैक्शन में, तो हमने क्या डिनोमिनेटर और होल नंबर आपस में क्या होगा, multiply, but two into three हो जाएगा, कितना हो जाएगा, six plus one, seven upon two हो जाएगा। डिवाइड का साइन किसमें चेंज होगा, मल्टीप्लाई में, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, थ्री अपॉन एट हो जाएगा। अब देखो सेवन थ्री जा कितना हो रहा, ट्वेंटी वन, एट टू जा कितना हो जाएगा, सिक्सटीन, ये हमारा आंसर हो गया। ऐसे देखो टू अपॉन फाइव रेसिप, यहाँ पहले हम डिवाइड को इसको मिक्स में हम इम्प्रॉपर में करेंगे, टू वन जा टू वन थ्री, ये हमारा थ्री अपॉन टू हो जाएगा। अब इसको आगे करेंगे, two upon five multiply two upon, ये रेसिप्रोकल हो गया थ्री, टू टू जा कितना हो जाएगा भाई, फोर हो जाएगा, और फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो जाएगा। ओके, ऐसे देखो फाइव थ्री जब फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो रहे वन सिक्सटीन, तो सिक्सटीन अपॉन कितना आ गया हमारा फाइव आ गया। ओके, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब थ्री पहले हम मल्टीप्लाई नहीं करते, डिवाइड ही रखेंगे। ओके, थ्री वन जा थ्री और वन, थ्री वन जा थ्री और टू कितना हो जाएगा फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा। अब देखो सिक्सटीन अपॉन फाइव रेसिप्रोकल कर दो three upon five, sixteen three जा कितना होता है फोर्टी एट होता है, फाइव फाइव जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब ये हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ गया। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब है कि न्यूमरेटर ग्रेटर देन डिनोमिनेटर, तो हम इसको मिक्स में लिख सकते हैं। ट्वेंटी फाइव का डिवाइड कर देंगे फोर्टी एट के साथ, भाई ट्वेंटी फाइव टू ज़्यादा फिफ्टी हो जाएगा, तो क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, एट में से फाइव गए कितना बचेगा भाई थ्री, फोर में टू गए टू, तो ये जो हमारा रिमाइंडर बचा ये हमारा क्या होता न्यूमरेटर बन जाता, ये क्वांटेंट हमारा होल नंबर बन जाता है, और जो डिनोमिनेटर जिसे हमने डिवाइड किया ये हमारा ये तो हमारा ये मिक्स फ्रैक्शन आ गया। ये हम तब करते हैं जब हमारा न्यूमरेटर ग्रेटर होता है डिनोमिनेटर से, मीन्स ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। फाइव टू जा ten one eleven, eleven upon five divided by five one जा five one six, six upon five by eleven upon five multiply हो जाएगा फाइव अपॉन सिक्स, ये कट गया, इलेवन अपॉन सिक्स हमारा आंसर आ गया। ओके।